Assalamu alaikum everybody, hope you people are fine and safe at your home. तो जनाब, आज मेरे घर पे मेरी एक बहुत अच्छी दोस्त ने विज़िट करना था और मुझे उसके लिए लंच भी बनाना था, तो हमने सोचा कि वो रेसिपी आपके साथ शेयर की जाए। ये है बारबेक्यू हांडी, जो कि मेरी एक बहुत अच्छी दोस्त है, मैंने उसके घर पे उसके हाथ से बनी हुई खाई थी। जो जनाब चलते हैं रेसिपी की तरफ। यहाँ हमें चाहिए कुछ मसाले, जिसमें हमें चाहिए जायफल। जायफल हमें आ, हाफ चाहिए। इसको तोड़ के इसके अंदर से जो निकलता है उसको जायफल कहते हैं। अब ये है हमारे पास बादियान, ये जायफल है, ठीक है। ये है हमारे पास सूखा धनिया, ये हमें चाहिए आधी चम्मच। और हमें चाहिए दालचीनी थोड़ी सी, पाँच से छः हमें लौंग के पीसेस चाहिए। छोटी चम्मच जो है आधी हमें चाहिए काली मिर्च, एक चम्मच ज़ीरा, आधी चम्मच सौंफ, दो छोटी इलायची, एक बादियान का फूल और एक हमें चाहिए बड़ी इलायची। एक चम्मच हमें चाहिए कुटी हुई लाल मिर्च, एक चम्मच या हस्बे ज़रूरत हमें चाहिए नमक, और एक चम्मच हमें चाहिए चिकन टिक्का मसाला। और फिर हमें चाहिए रोज़मेरी लीव्स गार्निशिंग के लिए। ये ऑप्शनल है, अगर आप इसको स्किप करना चाहें तो कर सकते हैं। अच्छा जी, अब हमने क्या करना है कि सबसे पहले हमने ये जो हमारे खड़े मसाले हैं, इनको खड़े मसाले कहते हैं, यहाँ पे आप स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। इन खड़े मसालों को हमने तवे पे हल्का सा भूनना है और भूनने के बाद इनको ग्राइंड करके एक पाउडर बना लेना है। और इन सारे मसालों को फिर हमने जो है वो दही में मिक्स करना है। जी जनाब, यहाँ पे हम कर रहे हैं भुनाई और फिर हमने आधा किलो दही में हमने जो है सारे मसाले डाल दिए और एक किलो चिकन था और आधा किलो दही। अब जनाब एक चम्मच हमने इसमें डाला है हल्दी, एक चम्मच हमने इसमें डालना है सूखा धनिया। साथ साथ हम बातें कर रहे हैं और ये मेरी फ्रेंड मेरे लिए जो है वो मैक्रोनी बना के लाई थी। Thank you so much. अच्छा जी, यहाँ पे हमने इसको मिक्स करके इसको मैरिनेट होने के लिए रख देना है तकरीबन एक घंटे के लिए। अब एक घंटे के बाद हम इसको चढ़ाएंगे चूल्हे पे। तो जनाब मीडियम से हाई फ्लेम हम इसको जो है वो चूल्हे पे चढ़ा देंगे, इसका पानी खुश्क होने तक। इसमें चम्मच ज़्यादा मत चलाइएगा, ये खुश्क हो जाए तो इसमें दो चम्मच जो है वो क्रीम और एक चम्मच देसी घी हो या कोई भी घी हो, आप वो डाल के इसको भून सकते हैं। अब ये कुछ मसाले हैं, ये इसके ऊपर डाल के हम इसको थोड़ा सा दम देंगे और साथ ही हम इस पर कोयले का स्मोक दे देंगे।
क्या कह रही हो तुम, बताओ।
पाँच से दस मिनट बाद जो है वो आप इसको सर्व कर सकते हैं।
बहुत ज़्यादा टेस्टी है।
और ये
It's amazing, wonderful. ऐसे लग रहा है हम होटल में बैठ के खा रहे हैं, मोनाल का या मोनाल या इस तरह से जहाँ पे भी बैठते हैं, लेकिन बहुत बहुत टेस्टी है। आप सब भी लाज़मी
Thank you
thank you so much.
try कीजिएगा।
so much, thank you so much.
और खाने के बाद कॉफ़ी या चाय ना हो तो फिर तो खाने का मज़ा ही नहीं है, और फ्रेंड्स हो और ये सब कुछ ना हो तब तो बिल्कुल मज़ा नहीं है। तो ये था हमारा दिन। Thank you so much.